ITTEHAD NEWS को देखने से पहले सब्सक्राइब कीजिए हमारे चैनल को, लाइक कीजिए और बेल आइकॉन पर क्लिक कीजिएगा। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि वबरकातुहू। ITTEHAD NEWS में आप सभी का खैर मकदम है। भाजपा में आपसी इख्तलाफात के चलते एमएलए जनाब सतीश जारकिहोली ने सहाफ़ियों को बताया कि यह उनका अंदरूनी मामला है, उमेश कट्टी की नाराजगी भी उसी का हिस्सा है। आगे कहा कि भाजपा में तीन गिरोह सरगर्म है, एक जो भाजपा का है, दूसरा जो जेडीएस से भाजपा में शरीक हुआ और तीसरा जो कांग्रेस छोड़कर भाजपा में दाखिल हुआ है। अब जाहिर है तीनों की खींचातानी लाजिम है। कांग्रेस अपने उसूलों पर कायम है और ना ही हमारे पास किसी को खरीदने के लिए उतना पैसा है जितना देकर भाजपा अक्सर उम्मीदवारों को खरीदती है। रमेश जारकिहोली पर पूछे सवालात पर कहा कि रमेश जारकिहोली का मशगला ही है यही है कि किसी तरह से हंगामा खड़ा किया जाए। आपसी इख्तलाफात से रियासत के सामने एक और चुनाव होगा, क्या ऐसे हालात पैदा हुए? खरीदे हुए एमएलए जिन्होंने पार्टी को छोड़कर भाजपा में शमूलियत इख्तियार की है, इन्हें ओहदे हासिल नहीं हुए और यही वजह है कि नाराजगी देखी जा रही है। उन्होंने कोरोना के मद्देनजर हुकूमत की गलत नीतियों पर भी तंज किया और कहा कि हमने तकरीबन हजार से भी ज्यादा लोगों को क्वारंटाइन किया था, पर इनकी रिपोर्ट आने से पहले ही हुकूमत ने इन्हें घर भेज दिया। क्या अगर किसी में पॉजिटिव आता है तो सरकार इसकी जिम्मेदारी लेती है? आखिर इन तमाम मेहनतों का क्या फायदा हुआ? ऐसा भी सवाल सतीश जारकिहोली ने किया। टेस्ट के नतीजे आने से पहले इन्हें घर भेज देने से बड़ा धोखा समाज को ही हो सकता है। पार्टी में अंदरूनी इख्तलाफात और बगावत के मद्देनजर प्रभाकर कोरे ने बेंगलोर में अपना कयाम करना मुनासिब समझा है। अब सभी की नजरें एक बार फिर कर्नाटक की सियासत पर टिकी है। क्या फिर कोई नाटक होगा या नहीं, पर सच्चाई यही है कि बड़ी मुश्किल से हासिल हुकूमत भाजपा ऐसे ही नहीं छोड़ने वाली। वैसे भी पूरे देश में भाजपा की गलत नीतियों की आलोचना की जा रही है, खासकर कोरोना आलमी वबा के चलते गरीब मजदूरों के मामले में हुकूमत की बेहिसी और जल्दबाजी में लॉकडाउन का जल्दबाजी में लिया फैसला। ITTEHAD NEWS देखने के लिए शुक्रिया। अल्लाह हाफिज।